चीन ने कहा है कि भारत और पाकिस्तान के रिष्टों में नर्मी लाने के लिए वह अहम हुमिका निभाने को तैयार है उसने प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी और उनके पाकिस्तानी समकर्ष इमरान खान के दुपक्षिय रिष्टों को सुधार ने संबंधी बयानों की भी सरहाना की है चीन के विदेश मंत्रा लेके प्रवक्ता लूकॉंग ने कहा कि शेत्री शांती, स्थिर्था और सम्रिती के लिए भारत और पाकिस्तान के सम्मंधों में सुधार और विकास जरूरी है उन्होंने कहा कि भारत और पाकिस्तान दोनों ही दक्षिन एशिया के एहम देश है पाकिस्तान और भारत के पडोसी के रूप में चीन दोनों पक्षो को दृता से पारस्परिक विश्वास बढ़ाने उनके मतभीदों को सही तरीके से सम्हालने और हल करने के लिए दोनों पक्षो का समर्थन करता है चीन को उमीद है कि दोनों देश साथ में शेत्रे शांती और विकास बनाए रखने को प्रतिबन रहेंगे चीन इसमें एम भूमिका निबाने को तैयार है दोस्तों अगर आपको इस्टोरी पसंद आई तो लाइक और कमेंट करना मत भूलिएगा देली ट्रेंडिंग न्यूस की रिपोर्ट सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल लेटिस्ट और इंट्रेस्टिंग न्यूस के लिए